Laws of Energy Transformation. First the contents, thermodynamics, first law of thermodynamics, second law of thermodynamics and the entropy. Students, इसको पढ़ने से पहले Energy Transformation की बात करें तो जैसे हम जानते हैं कि एनर्जी जो है it is ability to do work. तो एक्चुअल जब भी हम कोई काम करते हैं तो एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होती है। अब एनर्जी की जो ट्रांसफॉर्मेशन है एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में, ये अंडर सर्टन रूल्स है। नेचर के अंदर कुछ स्पेसिफिक लॉज हैं जिनके अकॉर्डिंग जो है Energy Transformation होती है। यानी अगर इलेक्ट्रिक एनर्जी से लाइट एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है तो एक स्पेसिफिक लॉ है। अगर हम अपनी बॉडी के अंदर फूड को केमिकल एनर्जी से आगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी बनाते हैं, जिसे काइनेटिक एनर्जी बना यूज़ के तौर पर यूज़ करते हैं, इट इज़ सर्टन रूल्स। तो हमेशा एनर्जी जब वो सर्टन रूल्स के सर्टन लॉ के तहत क्या होती है, ट्रांसफॉर्म होती है। अच्छा, एनर्जी की ट्रांसफॉर्मेशन को स्टडी करने के लिए साइंटिस्ट के पास सबसे जो ईजी वे है वो है कि आप एनर्जी को हीट की फॉर्म में स्टडी करें, क्योंकि हीट की फॉर्म में एनर्जी को स्टडी करना सबसे आसान है। इसलिए साइंटिस्ट ने जब भी एनर्जी की ट्रांसफॉर्मेशन को स्टडी करना है कि कैसे एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, तो वो normally with reference to heat study करते हैं। और इसी बेस के ऊपर एक साइंस का पूरा डिसिप्लिन मौजूद है जिसको हम थर्मोडायनामिक्स कहते हैं। यानी thermo heat dynamics mean transfer. तो थर्मोडायनामिक्स का फिर जो बेसिक है ये it is the branch of science which deal with the transfer of heat energy into other forms of energy. कि हीट फॉर्म से आगे लाइट एनर्जी कैसे बनती है, साउंड एनर्जी कैसे बनती है, यानी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म जो है वो कैसे उससे प्रोड्यूस होती है, सारी की सारी थर्मोडायनामिक्स में आ जाएंगी। जी, थर्मोडायनामिक्स के अंदर हमें दो मेजर लॉज मिलते हैं जो ट्रांसफ़र ऑफ हीट एनर्जी के ऊपर बात करेंगे। सबसे जो पहला लॉ है that is called first law of thermodynamics. According to first law of thermodynamics, energy can neither be created nor destroyed. However, it may be transferred from one form to the other. It may be transformed from one form to the other. Transform का मतलब आप इसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या क्या है, आप एनर्जी को क्रिएट नहीं कर सकते। क्रिएट का मतलब है कि कोई चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती, आपने बना दी है, ऐसा नहीं है। एनर्जी को आप क्रिएट नहीं कर सकते हैं। जैसे हमारी यूनिवर्स में जितनी भी एनर्जी है वो सारी सनलाइट से आती है, सन सूरज से आती है। तो हम एनर्जी क्रिएट नहीं कर सकते, बल्कि हम सूरज से एनर्जी लेते हैं, प्लांट्स लेते हैं उस एनर्जी को, फिर उससे आगे फूड बनता है, बाकी चीज़ें बनती है। तो सारी की सारी एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो रही है, कहीं भी एनर्जी क्रिएट नहीं हो रही है। अच्छा, इसके साथ दूसरी बात कहता है एनर्जी डिस्ट्रॉय भी नहीं होती है।
एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं होती तो एनर्जी जाती कहाँ है? इसका सिंपल आंसर ये है कि एनर्जी आमतौर पर दूसरी फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं अपनी केमिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा हूँ। अच्छा, साउंड एनर्जी, साउंड मेरी तो थोड़ी देर तक जाकर रुक जाती है, फिर एनर्जी कहाँ जाती है? फिर ये एनर्जी इन्वायरमेंट में डेसिपेट हो जाती है। तो इसका मतलब है एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं हो रही है, बल्कि इन्वायरमेंट के अंदर क्या हो रही है, डेसिपेट हो रही है आहिस्ता आहिस्ता जो है वो। तो इन्वायरमेंट के अंदर ही मौजूद रहती है एनर्जी, लेकिन वो डाइल्यूट हो जाती है, डेसिपेट हो जाती है। ओके जी, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। पहला लॉ तो ये कह रहा है कि एनर्जी ना ही तो बनेगी, ना ही आप उसको जो है वो ना ही तो बना सकते हैं, ना ही उसको जो है ब्रेक डाउन कर सकते हैं, जस्ट उसको उसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। Second law of thermodynamics is saying that all the objects in universe they tend to become disorder. Universe के अंदर हर चीज़ क्या करती है, अपने आप को डिसऑर्डर बनने की कोशिश करती है। जैसे हमारे भी घर वाले अगर ना हो तो वो हमारे कमरे की हालत देख सकते हैं, हम कितने डिसऑर्डर फॉर्म में रहना पसंद करते हैं। तो बहरहाल नेचर के अंदर ये रूल ये है कि हर चीज़ क्या करती है, डिसऑर्डरनेस की तरफ जाती है। अच्छा, और वक्त गुजरने के साथ जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, ये डिसऑर्डरनेस इसमें इजाफा होता चला जा रहा है। अच्छा, इसकी मैं रीज़न अगर कोई पूछता है कि डिसऑर्डरनेस क्यों बढ़ रही है, नेचर के अंदर हर चीज़ डिसऑर्डरनेस की तरफ क्यों जाना चाहती है, क्यों जा रही है, उसका सिंपल आंसर ये है, कोई चीज़ जितनी ऑर्डर्ड वे में होती है वो उतने ही उसका एनर्जी लेवल हाई होता है। जितने वो चीज़ डिसऑर्डर्ड होती है उसका एनर्जी लेवल उतना ही डाउन होता है। किसी चीज़ का जितना एनर्जी लेवल डाउन होगा वो उतनी ही स्टेबल होगी। अब आपको समझ आ जाना चाहिए कि एक्चुअली जब हम कहते हैं कि हर चीज़ डिसऑर्डर होना चाहती है, तो डिसऑर्डर का मतलब ये है कि हर चीज़ स्टेबल होना चाहती है। तो कोई चीज़ जितनी ऑर्गेनाइज होगी, ऑर्डर्ड होगी, उतनी उसका एनर्जी लेवल हाई होगा और वो अनस्टेबल होगी। जितनी कोई चीज़ डिसऑर्गेनाइज होगी उतनी उसके अंदर स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, उसके अंदर एनर्जी लेवल कम होने से एनर्जी स्टेबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। अच्छा, entropy, second law of thermodynamics के साथ एक और वर्ड जुड़ा हुआ है जिसको हम इंट्रोपी कहते हैं। डिसऑर्डरनेस को मेजर करने के लिए हम इंट्रोपी का वर्ड यूज़ करते हैं। तो इंट्रोपी बेसिकली क्या है, it is a measurement of disorganization of the objects. Different objects की जो डिसऑर्गेनाइजेशन है उसको मेजर करने का नाम इंट्रोपी है। अच्छा, अब यहाँ हम देखें तो एंट्रोपी कैसे इंक्रीज़ हो रही है। जब हम ये, हम दो चीज़ें कह सकते हैं कि हम ये कह सकते हैं कि टाइम गुजरने के साथ साथ यूनिवर्स की डिसऑर्डरनेस इंक्रीज़ कर रही है। अब जैसे कि हम डिसऑर्डरनेस का वर्ड यूज़ करें, वी कैन सिंपली से कि टाइम गुजरने के साथ साथ दुनिया की या यूनिवर्स की इंट्रोपी बढ़ रही है। इंट्रोपी का मतलब डिसऑर्डरनेस ही होगा। अब इसके सिंपल उसका जो एग्जांपल कोट किया वो ये है कि जब हम नेचुरल गैस को बर्न करते हैं तो जो नेचुरल गैस के मालिक्यूल्स होते हैं वो हाई एनर्जी मालिक्यूल्स हैं। जब बर्न करते हैं तो उससे हीट प्रोड्यूस होती है, केमिकल एनर्जी से हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है।
इस हीट एनर्जी से हम कुकिंग करते हैं, बॉइलिंग करते हैं, कोई यूज़फुल काम करते हैं, और जो बाकी एनर्जी बच जाती है वो इन्वायरमेंट में डेसिपेट होकर डिसऑर्गेनाइज हो जाती है। यानी एनर्जी या जो भी चीज़ है वो एंड पर क्या हो रही है, डिसऑर्गेनाइज हो रही है, डेसिपेट कर रही होती है।